तरह से एक तो तसल्ली भी हो जाती है कि भई चलो साफ़-सुथरे हो गए हैं। बाज़ लोग जो है ना वो काफ़ी यानी थिक से ग्रेवी होती है वो हमारे यहाँ जो है ना वो हमेशा मैंने देखा है कि यानी शोरबा जो पाए और नहारी में थोड़ा-सा फ़र्क होना चाहिए। वो इतना गल चुका है अगर हम उसको चलाएँगे तो वो बिल्कुल हलवा बन जाएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला हम सबको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। तो ये है फ्राइडे इवनिंग का टाइम है और मगरिब की नमाज़ पढ़ के मैं जो हूँ किचन में आ चुकी हूँ और आज जो है मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि मैं पाए कैसे धोती हूँ और फिर उनको कैसे बॉयल करती हूँ और फिर उनको कैसे कुक क्या करती हूँ। तो ये सारा यानी प्रोसीजर मैं आपके साथ बहुत डिटेल से आज शेयर करूँगी। और बस मैं नमाज़ पढ़ के फिर मैं सीधी आ गई थी ऐसी तो और यानी थोड़ा-सा मैं आजकल प्रैक्टिस भी कर रही हूँ कि किस तरह से हम अपना अपनी यानी सेल्फ़ी लें तो किस तरह से लें, लेकिन मेरा तो हाथ थक जाता है ऐसे कैमरा पकड़े-पकड़े। तो ख़ैर जनाब यहाँ पर हम किचन में पहुँच गए और पाए भी रखे हैं, हड्डियाँ गुड्डियाँ भी रखी हैं और जनाब बोंग भी रखी है। तीनों चीज़ें हैं, दो पाए थे और दो ही किलो हड्डियाँ गुड्डियाँ थी और एक किलो तकरीबन बोंग थी। तो यहाँ पर अब बारी-बारी लेकिन पहले सारे ये बर्तन मैं धोऊँगी, इनको वॉश करूँगी, क्योंकि आप ये तो मैं बहुत दफ़ा ही बता चुकी हूँ कि पानी हमारे यहाँ पाँच बजे के बाद ही आता है, तो फिर उसके बाद ही हम काम शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने पायों को एक दफ़ा अच्छा सा धो के और इनको बॉयल होने रख दिया है। अभी ये धुले नहीं है, ये यानी दो तीन मिनट ये अच्छे से बॉयल होंगे तो इनको मैं दोबारा से फिर वॉश करूँगी। और यहाँ पे मैंने हड्डियाँ गुड्डियाँ भिगो के रख दी हैं। तो हड्डियाँ गुड्डियाँ तो यकीनन आप लोग समझते ही होंगे कि वो जो बोन्स होती हैं और नलियाँ होती हैं, ये सब होता है। यहाँ पे जो है पाए जो है मेरे अच्छे से यानी बॉयल हो गए हैं, तो अब मैं इनको दोबारा से धोऊँगी और ये फाइनली फिर वॉश हो रहे हैं। उसके बाद बस इनको फिर हमने चढ़ाना होगा। और यानी एक एक इस तरह से एक तो तसल्ली भी हो जाती है कि भाई चलो साफ़ सुथरे हो गए हैं, और वो एक जो ऊपर गंद आता है वो फिर बार बार निकालना पड़ता है, तो उससे भी हम बच जाते हैं और बिल्कुल साफ़ सुथरे फिर बॉयल होते हैं।
और ये ऐसी चीज़ें हैं इनको, बल्कि हर गोश्त को ही इसी तरह धोना चाहिए, कलेजी को जो भी चीज़ें हैं सब ऐसे ही वॉश करनी चाहिए। तो मैं तो इसी तरह करती हूँ, आप लोग मुझे बताइएगा कि आप लोग किस तरह करते हैं। तो यहाँ पे इनको मैंने वॉश कर दिया है और अब मैं उस कढ़ाई वॉश करूँगी और इसमें हड्डियाँ यानी हड्डियाँ गुड्डियाँ तो मैंने इसी में डाल दी हैं, सिर्फ नलियाँ और बोंग मैं इसमें वॉश करके और फिर उसको भी इसी तरह धो के और फिर उसको मैं अलग ही वॉश कर, वो अलग ही यानी बॉयल करूँगी, पायों के साथ नहीं बॉयल करूँगी बोंग को और नलियों को, क्योंकि वो जल्दी उनको तीन चार घंटे लगते हैं गलने में और पायों को तो सब पता है कि काफ़ी टाइम लगता है। तो यहाँ पे ये मेरे यानी हड्डियाँ गुड्डियाँ हो रही हैं, अभी बोंग रखी है, इसको भी मैंने इसी तरह एक बॉयल देने के बाद धोना है। और ये पूरे साबुत सी है बोंग, लंबे लंबे हैं, तो इनको मैंने कट भी करना है थोड़ा बीच में से। अच्छा जी, यहाँ पर मैंने पाए वॉश कर ली है, अब मैंने इसमें प्याज डाली है, तकरीबन ये दो पाए हैं और इसमें थोड़ी सी यानी हड्डियाँ गुड्डियाँ हैं दो किलो के करीब। तो उसमें से मैंने लंबी लंबी नलियाँ वाली जो थी वो हटा दी है। तो तीन प्याज मैंने बड़े साइज़ के इसमें डाली हैं और तकरीबन जो है छः या सात इसमें टेबल स्पून जो हैं वो लहसुन अदरक के जाएंगे। अच्छा, मैं जो ना ज़्यादा जो भी मसाला मुझे बनाना है, इसमें जो भी टेस्ट लाना है, वो मैं इसी में ही जब बॉयल करती हूँ ना तो वो मसाले मैं इसी में ही डाल देती हूँ। तो और यहाँ पे जब है ये काली मिर्चें चली गई हैं तकरीबन दो टेबल स्पून के बराबर और आठ से दस लौंगें डाल दी हैं मैंने इसमें। काली मिर्चें ज़्यादा डालती हूँ मैं। और ये मेरे पास वो जो है दालचीनी छोटे छोटे टुकड़ों में थी, तो तकरीबन मैंने एक टीस्पून के बराबर दालचीनी डाली है। छः से सात इसमें मैंने बड़ी इलायचियाँ डाल दी हैं और तकरीबन आठ डाली हैं मैंने बड़ी इलायचियाँ और आठ ही इसमें जाएंगी छोटी इलायचियाँ। और फिर मैं गरम मसाला बहुत कम डालती हूँ जब मैं सालन इसका बना रही होती हूँ तो। और इसमें मैंने फोर फोर से फाइव टेबल स्पून, फाइव बल्कि एक बाद में डाला था, फाइव टेबल स्पून मैंने वो टी स्पून मैंने इसमें सॉल्ट के डाल दिए हैं। और तकरीबन दो लीटर पानी, इतना पानी डलेगा कि ये यानी अच्छे से डूब जाए। और बस फिर इसके बाद इसको हम हल्की आंच में पकाएंगे। अच्छा, बाज़ लोग जो है ना वो काफ़ी यानी थिक से ग्रेवी होती है वो खाते हैं, लेकिन हमने तो बचपन से यानी थोड़ी रनिंग सी वो लिक्विड ही सी होती है ग्रेवी, जैसे पतला शोरबा होता है, आ, वैसे ही पाए खाएं, क्योंकि पाए जो होते हैं ना, मैंने जो देखा है अपनी नानी के घर भी जो मेरे बनते थे, फिर मेरी अम्मी भी बनाती थी और अम्मी के घर मैं खुद ही बनाती थी और माशाल्लाह से आठ आठ दस दस पाए एक साथ बनाती थी। तो और देखा अपनी नानी के घर भी जो मेरे बनते थे, फिर मेरी अम्मी भी बनाती थी और अम्मी के घर मैं खुद ही बनाती थी और माशाल्लाह से आठ आठ दस दस पाए एक साथ बनाती थी। तो और कोई परेशानी भी नहीं होती थी, अब तो दो पाए बनाने में मुश्किल हो जाते। तो खैर अच्छा ज़माना था वो भी। यहाँ पर ये मेरे जो है बोंग और नलियाँ जो हैं वो अच्छी सी गल गई हैं, तो बस इनको मैं निकाल के रख दूँगी और जो पानी बचा ये पाए में ही डाल दूँगी, क्योंकि इसमें मैंने कुछ नहीं डाला था, कोई मसाला नहीं डाला था, सब भरपूर मसाला मैंने पाए बॉयल होते वक्त डाल दिया था, इसको सादे पानी में ही बॉयल किया था। तो हमारे यहाँ जो है ना वो हमेशा मैंने देखा कि यानी शोरबा जो है ना वो चमचे से पिया जाता है, तो इसलिए फिर शोरबा थोड़ा पतला ही रखा जाता है। लेकिन मेरे हस्बैंड जो हैं वो कहते हैं थोड़ा गाढ़ा होना चाहिए, उनके घर में गाढ़ा रखा जाता है। तो बस क्योंकि मैं समझती हूँ पाए और नहारी में थोड़ा सा फ़र्क होना चाहिए। यहाँ पे देखिए मेरे पाए भी सारे, मेरे नहीं यानी भैंस के पाए गल गए हैं और ये हड्डियाँ जो फालतू की थी जिन पे से सब गोश्त वोश्त उतर गया था वो मैंने निकाल दिया है ताकि बनाने में आसानी हो। और ये जनाब ग्रेवी आई है या सूप कह लें, ये वो आया है हमारे पास। तो ये अभी थोड़ा सा और खुश्क होगा जब उसमें जाएगा, भुनेगा और फिर थोड़ा सा यानी इसको हम बॉयल देंगे। और ज़ाहिर है आज अब ये सैटरडे मॉर्निंग का टाइम है जब मैं ये सब कर रही हूँ, तो मॉर्निंग भी नहीं बल्कि सैटरडे इवनिंग ही हो गई है, शाम के वक्त ही मैंने चढ़ाए थे ये। तो तैयार कर लिए थे मैंने रात में सैटरडे के, और हम खाएंगे इसको संडे नाइट में। तो ज़ाहिर है दो तीन दफ़ा ये बॉयल भी होंगे, सुबह संडे को भी मैं उठ के उसको बॉयल एक दूंगी तो ये पानी थोड़ा सा ड्राई हो जाएगा। फिर मैं आपको दिखाऊंगी कि, कि कितना पानी ड्राई हुआ है। तो बस इसमें मैंने हल्का सा ऑयल डाला है तकरीबन हाफ कप के बराबर, और इसमें फोर टेबल टी स्पून जो, जो है मैंने इसमें लहसुन अदरक के डाले हैं, और तकरीबन जो है सिक्स मैं इसमें उसके डालूंगी। थोड़ा सा मैंने पानी डाल के, क्योंकि मैं इसी वक्त भूनूंगी। अब जो मैं हड्डियाँ गुड्डियाँ और वो जो भी चीज़ें डालूंगी फिर उसके बाद मैं उसको भूनूंगी नहीं, बस ये मसाला जो मैं भून लूँगी उसके बाद बस मैं सब चीज़ें डालती जाऊँगी और फिर नहीं उसके बाद भूनना। तो बस इसमें जो है सिक्स टेबल स्पून जो है हर ये रेड चिली पाउडर जाएगा और थोड़ी सी हल्दी जाएगी, यानी वन टीस्पून के बराबर, वन टी और वन टीस्पून के बराबर भर कर ही मैं इसमें वो गरम मसाले का डालूंगी और तकरीबन सिक्स टेबल स्पून वो टी स्पून मैं इसमें धनिए के डालूंगी। और इसमें जो है प्याज अभी मैंने नहीं डाली, थोड़ी सी मैं प्याज, ब्राउन प्याज भी डालूंगी इसमें, और सॉल्ट भी जाएगा इसमें टू टेबल स्पून के बराबर। तो बस यहाँ पर जो है इसको फिर हम अच्छा सा भूनेंगे और दही तकरीबन दो कप इसमें जाएगी। और बस दही को भी भून लेंगे, सब चीज़ें बहुत अच्छे से यानी ये मसाला इस वक्त हम अच्छा सा भून लेंगे और इसके बाद इसमें हम फिर वो अपनी जो भी हमने चीज़ें बॉयल करके रखी हैं उसमें बौंग भी है, हड्डियाँ गुड्डियाँ भी हैं और पाए भी हैं, वो इसमें डाल देंगे। फिर हम उसको चलाएंगे क्योंकि वो इतना गल चुका है, अगर हम उसको चलाएंगे तो वो बिल्कुल हलवा बन जाएगा शोरबे में। तो बस इसको भूनने की ज़रूरत नहीं है, ये काफ़ी भुन चुका है। तो बस हल्का हल्का सा चलाएंगे और फिर इसमें वो सूप डाल देंगे सारा और यहाँ पे हमारे मज़ेदार से पाए तैयार हो जाएंगे। पाए तैयार यानी बनाना इतना मुश्किल काम नहीं होता इनको, सिर्फ इनको धोना मुश्किल काम होता है क्योंकि इसमें छोटे छोटे से बाल भी होते हैं और काफ़ी यानी चीज़ें लगी हुई होती हैं तो वो सब निकालनी होती हैं। तो असल जो चीज़ है वो इनका धोना है और धोने में बड़ी थकन हो जाती है, यानी बंदा जब यानी खड़े खड़े इसको धो रहा हो तो बड़ी मुश्किल होती है। तो बाकी तो फिर इसको पकाना, बॉयल करना इसको और इसको कुक करना कोई इतना मुश्किल काम नहीं है, और बल्कि बहुत ही इजी है ये। आ, मुश्किल से इसमें मुझे बीस पच्चीस मिनट लगे होंगे ये सब काम करने में और मेरा ये फ़ारिग हो गया हो गई थी मैं। बस ये मैंने इसमें शोरबा भी डाल दिया है, सब चीज़ें डाल दी हैं। अब ये थोड़ा इसमें बॉयल आएगा तो मैं इसको मिक्स कर दूँगी अच्छा सा और एक बहुत अच्छा सा बॉयल देने के बाद मैं इसको ढक के रख दूँगी और फिर इसको सुबह हम बॉयल देंगे। तो ज़ाहिर है बार बार बॉयल देने की वजह से भी इसका पानी भी थोड़ा सा ड्राई होगा और जो है ये यानी जितना हमें रिक्वायर्ड है उतना हमें इसका ग्रेवी मिल जाएगी। तो यहाँ पर आप मुझे बताइएगा कि आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी। और ये है जनाब इसकी फ़ाइनल लुक, माशाल्लाह से बहुत मज़ेदार बने थे, सब लोग बड़ी तारीफ़ कर रहे थे। तो बस यहीं तक की थी मेरी आज की वीडियो। इंशाल्लाह फिर मिलेंगे अगले किसी वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।